यूपी में चुनावी रण की तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं। आज मुख्यमंत्री yogi adityanath और यूपी चुनाव में दांव आजमाने हैदराबाद से चले आए Asaduddin Owaisi दोनों ही पश्चिमी Uttar pradesh में थे। और जब दोनों एक ही इलाके में घूम रहे हों और दोनों के दोनों नेता ध्रुवीकरण की राजनीति के पैरोकार हों तो आप समझ सकते हैं कि आज पश्चिमी यूपी में क्या हुआ होगा। आज ओवैसी ने एक बार फिर मुसलमान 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 कहा और आगे जाकर तो यहां तक कह दिया कि हाँ मैं हूं अब्बा जान। अब तक उनको चचा जान कहा गया था, आज उन्होंने खुद को अब्बा जान मान लिया। वहीं मुख्यमंत्री योगी भी जब आज पश्चिमी यूपी में घूम रहे थे, उन्होंने भी वही बातें की जो एक तरीके से मुसलमानों के खिलाफ या हिंदुओं को खुश करने वाली बात मानी जा सकती है। क्या अब बड़ा सवाल यह है कि यहां पर वोटों का ध्रुवीकरण होगा, यानी वोट हिंदू और मुसलमान में बटेंगे या वोटों का खेल कुछ और होगा? आइए देखते हैं हमारी ये खास रिपोर्ट।
घंटा नहीं बजेंगे, संग नहीं बजेगा, जुलूस नहीं निकलने देंगे, डीजे नहीं बजने देंगे। मैंने कहा भी अब आप इसको अलग रखिए, मैं आदेश कर रहा हूं ये सब बजेंगे और पूरी भव्यता के साथ आप चुनाव निकलेंगे।
जो आज साहिब मसनद है कल नहीं होंगे। योगी आज मुख्यमंत्री है, कल नहीं रहेंगे इंशाअल्लाह। जैसे अखिलेश थे नहीं है, मोदी है इंशाअल्लाह कल वो नहीं रहेंगे प्रधानमंत्री।
बैटल ग्राउंड पश्चिमी Uttar pradesh, सिर्फ अड़तीस किलोमीटर की दूरी और यूपी की चुनावी जंग में आमने सामने योगी और ओवैसी। यूपी की जंग में पश्चिमी यूपी में इस बार सबसे तगड़ी चुनावी जंग देखने को मिलने वाली है। किसान आंदोलन और जाट फैक्टर के चलते इस बार BJP के लिए हालात पिछली बार की तरह नहीं है। यही वजह है कि इस बार खुद योगी चुनाव से काफी पहले मैदान में उतर गए हैं। पश्चिमी यूपी में मुख्यमंत्री ने आज तीन कार्यक्रम किए, दादरी, हापुड़ और अमरोहा। योगी जहां भी गए वहां उनके टारगेट पर हिंदू वोट था। कहीं दंगाइयों के खिलाफ कार्रवाई की बात करके तो कहीं हिंदू त्योहारों पर भेदभाव के आरोप पिछली सरकारों पर लगाकर योगी ने जता दिया कि हिंदुओं का भला सिर्फ BJP राज में है।
मैं देख के ताज्जुब कर रहा था, वही पिछली परिपाटी नहीं, घंटा नहीं बजेंगे, संग नहीं बजेगा, जुलूस नहीं निकलने देंगे, डीजे नहीं बजने देंगे। मैंने कहा भी अब आप इसको अलग रखिए, मैं आदेश कर रहा हूं ये सब बजेंगे। दंगाइयों को पहले से इस सरकार का स्पष्ट चेतावनी है कि अगर प्रदेश में दंगा करोगे तो संपत्ति जब्त होगी। किसी गरीब की झोपड़ी पर, गरीब के मकान पर आग लगाओगे या व्यापारिक प्रतिष्ठान को जलाओगे तो फिर सात पीढ़ियां भुगतान करते करते थक जाएंगी, लेकिन उसकी भरपाई नहीं कर पाओगे। गांव के
अमरोहा में जहां योगी हिंदू वोटर्स को संदेश दे रहे थे,
देखो देखो कौन आया।
तो संयोग से उससे कुछ देर बाद अड़तीस किलोमीटर की दूरी पर Asaduddin Owaisi संभल में उन पर निशाना साध रहे थे।
Uttar pradesh का जो जो भी गरीब है, जो कमजोर है, जिस पर जालिम जुल्म कर रहा है, उसका बाप Asaduddin Owaisi है।
ओवैसी ने सिर्फ योगी पर नहीं बल्कि उन्हें चचा जान बताने वाले राकेश टिकैत पर भी हमला किया।
अगर तुम समझते हो कि गरीबों का, बेजुबानों का साथ देना अब्बा बनाता है, तो मैं तुम्हारा भी अब्बा हूं, याद रखो। चचा जान है, क्या इरादा क्या है तुम्हारा?
ओवैसी जहां जाते हैं वहां जाने से पहले विवाद जरूर पैदा करते हैं। अयोध्या गए तो पोस्टर में फैजाबाद लिखवा दिया, संभल आए तो इसे गाजियों की धरती बता दिया। हाँ, फर्क सिर्फ इतना था कि संभल में ओवैसी काफी शायराना मूड में थे।
मुझे जिंदा रखने वाला अल्लाह है, मेरी जान लेने वाला अल्लाह। और ये लोग जो जो आज साहिब मसनद है कल नहीं होंगे। योगी आज मुख्यमंत्री है, कल नहीं रहेंगे इंशाअल्लाह। जैसे अखिलेश थे नहीं है, मोदी है इंशाअल्लाह कल वो नहीं रहेंगे प्रधानमंत्री। जो आज साहिब मसनद है कल नहीं होंगे। किराएदार है, जाती मकान थोड़ी है।
yogi adityanath और ओवैसी दोनों के लिए ही पश्चिमी Uttar pradesh बेहद मायने रखता है, लेकिन दोनों की कामयाबी छिपी है वोटों के ध्रुवीकरण पर। दो हज़ार सत्रह विधानसभा चुनाव में सी एस डी एस के सर्वे के मुताबिक सत्तर फीसदी जाट वोट BJP को मिला था, जो दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव में बढ़कर इक्यानवे फीसदी हो गया। लेकिन अब ये वोट किसान आंदोलन के चलते BJP से छिटकने का खतरा है। यही वजह है कि BJP पश्चिमी Uttar pradesh की दूसरी जातियों के सहारे अपना गणित बिठाने की जुगत में है। दादरी में yogi adityanath ने राजा मिहिर भोज की प्रतिमा का अनावरण कर यही गणित साधने की कोशिश की।
तो इंशाअल्लाह ताला मैं दुनिया से जाने से पहले ऐसे नुकूश छोड़कर जाऊंगा कि संभल में
दूसरी तरफ ओवैसी भी ये जानते हैं कि समाजवादी पार्टी और बी एस पी के पाले से मुस्लिम वोट खींचना आसान नहीं है। यही वजह है कि BJP से ज्यादा उनके निशाने पर अखिलेश हैं।
पूछो अखिलेश यादव से, पूछो बहन जी से कि मुसलमानों के वोटों की कीमत क्या है, बताओ। जवाब पूछो उनसे, आपको हक पहुंचता है, मुझे जवाब दो। तो बोलेंगे इस तरह का सवाल नहीं करना, इस तरह का सवाल नहीं करना, हम सब एक हैं। अरे एक हैं तो फिर कमजोर मैं क्यों होता हूं?
चुनाव में अभी वक्त बाकी है। कुल मिलाकर अगर पश्चिमी Uttar pradesh में वोटों का ध्रुवीकरण हुआ तो BJP को तो फायदा होगा ही, साथ ही ओवैसी भी यूपी में जिस सियासी मंसूबे के साथ उतरे हैं उनकी गाड़ी भी निकल पड़ेगी।
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल।
यूपी चुनाव के दो बड़े चेहरे यानी मुख्यमंत्री योगी और Asaduddin Owaisi एक साथ अगर पश्चिमी यूपी हो तो पश्चिमी यूपी यूपी की राजनीति के बारे में भी आपको जरूर बता देना चाहिए कि आखिरकार वक्त के साथ साथ इस इलाके में क्या कुछ हुआ है। समझिए इस इलाके इस पूरी राजनीति को। इस इलाके की राजनीति को उन्नीस सौ सड़सठ से ही पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह ने बदलना शुरू कर दिया। उन्होंने अजगर, अगर मैं अंग्रेजी में लिखूं तो ए जे जी आर यानी अजगर जिसको आम भाषा में बोला जाता है, का राजनीतिक समीकरण बनाया, जिसमें ए से अहीर यानी यादव, जा से जाट, गा से गुर्जर और र से राजपूत शामिल थे। ये उनका कोर वोट बैंक था। बाद में चौधरी साहब ने इसमें मुसलमानों को भी जोड़ लिया। इस वोट समीकरण से चौधरी साहब का इस इलाके में सिक्का जम गया, जो कि चलता रहा। बाद में चरण सिंह के ही राजनीतिक चेले मुलायम सिंह यादव का एम वाई वाला कॉम्बिनेशन बना। एम यानी मुसलमान और वाई यानी यादव। इस पूरे इलाके में मुसलमान करीब छब्बीस फीसदी हैं। दूसरी तरफ चरण सिंह के बेटे के साथ जाट वोटों का मजबूत रिश्ता आज भी जुड़ा है उनके पूरे परिवार के साथ। लेकिन दो हज़ार तेरह के मुजफ्फरनगर दंगे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के राष्ट्रीय स्तर पर उदय के बाद जाट ही नहीं बल्कि तमाम तबकों का वोट BJP की तरफ चला गया, यानी अपनी कोर पार्टीज को उसने छोड़ दिया। अब किसान आंदोलन के बहाने ही किसान नेता राकेश टिकैत भी, जो कि जाट खुद हैं, राकेश टिकैत भी जाट और मुस्लिम वोटों को एक साथ लामबंद करना चाहते हैं, जैसा कि वो पहले होता था। इसी तरीके से वो BJP का मात देने का प्लान पश्चिमी यूपी में बना रहे हैं। लेकिन क्या ये काम आसान है, और खासकर तब जब मुस्लिमों का रहनुमा बनकर ओवैसी ने भी एंट्री मार ली हो। आखिर क्या सोचते हैं पश्चिमी यूपी के मुसलमान, इसको जानने के लिए आपको हमारी ये रिपोर्ट जरूर देखनी चाहिए।
क्या ये राशन दो हज़ार सत्रह के पहले भी मिलता था? क्योंकि तब तो अब्बा जान कहने वाले राशन हजम कर जाते थे।
एक स्टेट का मुख्यमंत्री अब्बा जान कहता है, वो क्या प्रधानमंत्री उससे मुत्तफिक हैं उनकी उस भाषा से?
पहले भी नारे लगते थे जब टिकैत साहब थे, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर।
BJP का चाचा जान आ चुका है Uttar pradesh में, ओवैसी नाम का।
क्या ये जो अपने आप को सेक्युलर कहते हैं वो चचा जान बोलता है, तो क्या वो भी उससे मुत्तफिक है?
Uttar pradesh में ओवैसी की एंट्री क्या हुई, विपक्ष का सारा कैलकुलेशन बिगड़ गया। खासतौर से पश्चिमी Uttar pradesh में, जहां किसान आंदोलन की नाराजगी के चप्पू पर विपक्ष की पार्टियों को अपनी नाव पार होती नजर आ रही थी। लेकिन ओवैसी आए हैं तो मुस्लिम वोट बिखरने का खतरा तो बढ़ ही गया है। राकेश टिकैत को भी इस बात का एहसास है, तभी तो वो चचा जान के बहाने ओवैसी को टारगेट कर रहे हैं।
BJP का चाचा जान आ चुका है Uttar pradesh में, ओवैसी नाम का, उसका सहारा लेंगे, उसको फुल आशीर्वाद है। वो गाली देगा, ये कोई मुकदमा दर्ज नहीं करेंगे, वो बर्बाद करेगा इस किसानों को यहां से।
दरअसल Jatland का गणित राकेश टिकैत भी जानते हैं, BJP भी और ओवैसी भी। जाट और मुस्लिम वोट अगर साथ आ गए तो BJP की लुटिया इस इलाके में डूबना तय है। किसान आंदोलन से उपजी नाराजगी के चलते यही जाट वोट अब BJP के पाले से खिसकने का खतरा है। लेकिन ओवैसी की इस इलाके में आमद से जाट और मुस्लिम वोटों का गणित बिगड़ सकता है।
तुम दुनिया की गालियों की डिक्शनरी निकाल दो, इल्जामात मुझ पर लगाओ, मगर मैं वादा कर रहा हूं आपसे कि अल्लाह मुझे जब तक जिंदा रखेगा मैं गरीब मजलूम अवाम का साथ देता रहूंगा, इंसाफ के लिए लड़ता रहूंगा। अल्लाह जब तक मेरे हलक में सांस रखेगा वो इंसाफ का मुतालबा करते रहेंगे।
ओवैसी की चुनावी रणनीति बिल्कुल साफ है। उनके टारगेट पर सिर्फ मुस्लिम वोटर हैं। भले ही ओवैसी की पार्टी पश्चिमी यूपी की चुनी हुई सीटों पर ही चुनाव लड़े, लेकिन उसका असर पूरे वेस्टर्न यूपी की राजनीति पर पड़ सकता है। अगर ऐसा होता है तो एस पी आर एल डी के गठबंधन को भी नुकसान हो सकता है।
बस कुछ नुकसान तो पहुंचा सकते हैं कुछ, लेकिन फायदा कुछ नहीं होगा उन्हें। अभी ये पब्लिक जो है BJP को हटाना चाहती है, BJP को हटाने के लिए ताकत चाहिए। इस वक्त ओनली समाजवादी पार्टी इस लायक है।
अब सवाल यह है कि इस इलाके का मुस्लिम वोटर ओवैसी को कितनी गंभीरता से लेता है, मुस्लिम वोटों पर ओवैसी का दावा कितना पुख्ता है, ये जानने के लिए abp news ने पश्चिमी यूपी के अलग अलग शहरों में मुस्लिमों की राय जानी।
जब चाचा जाना है तो कुछ ना कुछ तो करेंगे ही। वो एक आध सीट जीत भी लेंगे, यानी खुदा खास्ता जीतेंगे तो है नहीं, तो कर क्या लेंगे वो, सरकार तो बनाने के नहीं है।
ओवैसी साहब के फैन हैं हम, तो वोट भी देंगे, जान माल भी उनके साथ है।
समाजवादी की पार्टी के उम्मीदवार हैं, उन्हें ही जिताएंगे।
ओवैसी की पार्टी को वोट देंगे, रात दिन हमारे ताल्लुकात है, पड़ोस के हैं हमारे।
गेहूं दे दे हर महीने, कॉलोनी दे दी, हम तो फूल को देंगे वोट।
हमारे लिए एक बेहतरीन बहुत ही शानदार लीडर निकल के आया है Asaduddin Owaisi साहब के रूप में, हम उन्हीं को देखना चाहेंगे।
स्थिति देखकर वोट देंगे, इधर भी दे सकते हैं हम, स्थिति देखेंगे पहले उसके बाद देंगे।
ओवैसी वाली जो पार्टी है ईमानदार पार्टी है, इसको जो है अंदर से लोग चाहते हैं। ये सुन लीजिए हमारी बात आप, साखी लिखा खुमार लिखा, जाम लिख दिया, एक दिल बचाता वो भी तेरे नाम।
जाहिर है अभी चुनाव का पारा चढ़ना शुरू हुआ है। पश्चिमी यूपी के मुस्लिम वोटर पर अभी ओवैसी का रंग चढ़ा नहीं है। BJP का विरोध करने वाले मुस्लिम वोटर के दिल में जगह बना पाना ओवैसी के लिए अभी आसान नहीं होने वाला। लेकिन जब एक एक सीट पर कड़ा मुकाबला है तो ओवैसी अपना कुछ बनाए या न बनाए, लेकिन किसी का खेल तो बिगाड़ ही सकते हैं, बिहार की तरह।
abp news आपको रखे आगे।